Hello everyone, welcome to crazy GK trick. Friends, आज हम बात करने वाले हैं पुलित्जर पुरस्कार के बारे में और लॉरियंस वर्ल्ड स्पोर्ट्स अवार्ड्स के बारे में। Pulitzer Prize दो फील्ड्स में दिया जाता है। पहली फील्ड है जर्नलिज्म यानी कि पत्रकारिता। इस फील्ड के अंदर पंद्रह कैटेगरीज हैं। फिर हम देखते हैं नेक्स्ट फील्ड जो कि है बुक्स, ड्रामा एंड म्यूजिक। इस फील्ड के अंदर फ्रेंड्स आठ कैटेगरी हैं जिनके अंदर Pulitzer Prize से लोगों को सम्मानित किया जाता है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम इसके बारे में बात करेंगे और फिर हम बात करने वाले हैं लॉरेंस प्राइज़ के बारे में जो स्पोर्ट्स कैटेगरी में दिया जाता है। फ्रेंड्स, ये दोनों ही पुरस्कार बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। काफ़ी क्वेश्चंस हमको देखने को मिलते हैं एग्जाम में इन पुरस्कार से रिलेटेड, इसलिए आज हम इनके बारे में बात करेंगे। लास्ट में फ्रेंड्स हम एक क्विज भी सॉल्व करेंगे ताकि यहाँ पर हमको अंदाज़ा लग जाए कि किस तरह के mcqs हमको एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं। तो आइए चालू करते हैं आज का सेशन और सबसे पहले बात करते हैं Pulitzer Prize के बारे में। Pulitzer Prize हर साल कोलंबिया यूनिवर्सिटी द्वारा दिया जाता है। ये प्राइज़ यूनाइटेड स्टेट्स में newspaper, magazine, online journalism, literature और म्यूजिकल कंपोजिशन के लिए दिया जाता है। जोसेफ पुलित्जर, जिन्होंने न्यूज़पेपर की दुनिया में अपना नाम बनाया, उन्होंने अपनी वसीयत में इस पुरस्कार का जिक्र किया था और उन्हीं की विल के अनुसार 1917 में इस पुरस्कार की स्थापना की गई। Pulitzer Prize 23 कैटेगरीज में दिया जाता है और इस साल 23 कैटेगरीज में ये अवार्ड 25 लोगों को मिला है। हर category exam point of view से हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। जिन कैटेगरीज से प्रीवियसली सवाल आ चुके हैं या फिर जो कैटेगरीज इंपॉर्टेंट हैं उनके आगे हमने स्टार मार्क कर दिया है, उन पर आपको ज़्यादा फोकस करना है। इस प्राइज़ को एनुअली हर साल दिया जाता है। 22 कैटेगरीज के विजेताओं को हर साल सर्टिफिकेट मिलता है और पंद्रह हज़ार यूएस डॉलर्स मिलते हैं। साथ ही यहाँ पर जो विनर होता है पब्लिक सर्विसेज कैटेगरी में, उनको यहाँ पर गोल्ड मेडल दिया जाता है। आइए अब देखते हैं कि इस साल किन लोगों को Pulitzer Prize से सम्मानित किया गया है। पहला अवार्ड हम देखते हैं जर्नलिज्म यानी कि पत्रकारिता के क्षेत्र में पब्लिक सर्विस कैटेगरी, लोक सेवा कैटेगरी में दिया गया। इस कैटेगरी में फ्रेंड्स जिसको भी अवार्ड मिलता है उनको यहाँ पर गोल्ड मेडल से सम्मानित किया जाता है। ये अवार्ड इस साल एसोसिएटेड प्रेस के जर्नलिस्ट रिपोर्टर्स को मिला है, जिन्होंने साहसपूर्ण रिपोर्टिंग करी सिटी ऑफ मैरियोपोल से, जो कि यूक्रेन में है, जहां पर रशिया ने इन्वेजन किया। वहां पर इनकी साहस भरी रिपोर्टिंग के लिए मस्टिस्लाव चेरनोव, एवगेनी मैरोलेटका, वासिलिसा स्टीपेनेंको और लॉरी हिन्नट को इस प्राइज से सम्मानित किया गया। बहुत ही इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, यहाँ से जरूर आपको क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट कैटेगरी हम देखते हैं ब्रेकिंग न्यूज़ रिपोर्टिंग। इस कैटेगरी के अंतर्गत staff of the Los Angeles Times को प्राइज मिला है। फिर हम देखते हैं तीसरी कैटेगरी इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टिंग, जहां पर staff of the Wall Street Journal को ये प्राइज मिला है। एक्सप्लेनेटरी रिपोर्टिंग के लिए कैटलिन डिकर्सन को यह अवार्ड मिला है। अगली कैटेगरी है लोकल रिपोर्टिंग। इस कैटेगरी के अंदर फ्रेंड्स दो लोगों को प्राइज मिला है।
सबसे पहला अवार्ड मिला है यहाँ पर Anna Wolfe of Mississippi Today को। उसके बाद यहाँ पर John Archibald, Ashley Remkus, Ramsey Archibald and and Kellen Stephen of A L dot com, उनको भी यहाँ पर लोकल रिपोर्टिंग के लिए pulitzer prize से सम्मानित किया गया है। नेशनल रिपोर्टिंग के लिए द वॉशिंगटन पोस्ट की कैरोलाइन किचनर को यह अवार्ड मिला है। इंटरनेशनल रिपोर्टिंग की बात करते हैं तो वहाँ पर staff of the New York Times को यह अवार्ड मिला है। फीचर राइटिंग की बात करें तो द वॉशिंगटन पोस्ट की एली सस्लो को यह अवार्ड मिला है। कमेंट्री की बात करें तो काइल वहिटमिनर को यह प्राइज़ मिला है। क्रिटिसिज्म यानी कि आलोचना की कैटेगरी के अंतर्गत हम देखते हैं न्यूयॉर्क मैगजीन की एंड्रिया लाउचू को यह अवार्ड दिया गया। एडिटोरियल राइटिंग की बात करें तो मियामी हेराल्ड के Amy Driscoll, Nancy Emkrun, Luisa Yanez, Isadora Rangel और लॉरेन कॉन्स्टेंटिनो को यह अवार्ड दिया गया। इलस्ट्रेटिव रिपोर्टिंग एंड कमेंट्री के अंतर्गत द न्यूयॉर्क टाइम्स की मोना चलाबी को यह अवार्ड दिया गया है। ब्रेकिंग न्यूज़ फोटोग्राफी के अंतर्गत एसोसिएटेड प्रेस के फोटोग्राफी स्टाफ को यह अवार्ड मिला है। फीचर फोटोग्राफी के अंतर्गत लॉस एंजलिस टाइम्स से क्रिस्टियाना हाउस को यह अवार्ड मिला है। ऑडियो रिपोर्टिंग के लिए गिमलेट मीडिया स्टाफ को यह अवार्ड मिला है, जहां पर कॉनी वॉल्कर के योगदान को पहचाना गया। आइए अब देखते हैं कि बुक, ड्रामा और म्यूजिक कैटेगरी में pulitzer prize इस साल किन किन को दिया गया। सबसे पहले कैटेगरी हम देखते हैं यहाँ पर फ्रिक्शन। इस कैटेगरी के अंतर्गत दो लोगों को प्राइज मिला है। पहले विनर हैं बारबरा किंग्सलोवर, जिनको उनकी किताब डेमन कॉपर हेड के लिए ये पुरस्कार मिला है। इसके बाद हम देखते हैं हरनेस डियाज, जिनको यहाँ पर प्राइज मिला है उनकी किताब ट्रस्ट के लिए। ड्रामा कैटेगरी में सनास टूसी की इंग्लिश बुक को यह प्राइज मिला है। हिस्ट्री कैटेगरी के अंदर हम देखते हैं जेफरसन कोवी की Freedom's Dominion, a saga of white resistance to federal power, इस किताब को यह प्राइज मिला है। बायोग्राफी कैटेगरी में हम देखते हैं बेवर्ली गेज की G Man, J Edgar Hoover and the making of American century, इस किताब को यह प्राइज मिला है। मेमोरिया और ऑटोबायोग्राफी कैटेगरी में हम देखते हैं स्टे ट्रू, जो हुआ सो द्वारा लिखी गई, उनको यह पुरस्कार दिया गया है। पोएट्री के अंतर्गत हम देखते हैं कार फिलिप्स की then the war and selected poems को यह प्राइज मिला है। जर्नल नॉन फिक्शन के अंतर्गत हम देखते हैं रॉबर्ट सैमुअल्स और टॉल्यूज ओलोरनिपा की किताब his name is George Floyd, one man's life and the struggle for racial justice, इस किताब को यह अवार्ड मिला है। लास्ट प्राइज हम देखते हैं म्यूजिक कैटेगरी में, जो मिला है इस साल रियानोन गेडेट्स और माइकल एबल्स को उमर के लिए। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने 2023 के Pulitzer Prize को डिस्कस किया है। ये प्राइज़ फ्रेंड्स इसलिए इम्पोर्टेंट हैं क्योंकि यहाँ पर जो पत्रकार हैं, जो साहसपूर्ण जर्नलिज्म करते हैं और जिनकी पत्रकारिता की वजह से समाज में चेंज आता है, सच उजागर होता है और अल्टीमेटली जो नागरिक हैं उनकी राइट्स की बात की जाती है, उनके हकों की बात की जाती है और हमारे राइट्स और नागरिकों के जो अधिकार हैं वो दृढ़ता से फिर लागू करवाए जाते हैं सरकार द्वारा।
और जिस तरह से हमने देखा है कि डेमोक्रेसी यानी कि लोकतंत्र के अंदर जर्नलिज्म को, पत्रकारिता को लोकतंत्र का चौथा पिलर कहा जाता है, तो उस पिलर को सदा दृढ़ बनाने के लिए जो पत्रकार काम करते हैं उन पत्रकारों को सम्मानित करने के लिए यूएस के अंतर्गत कोलंबिया यूनिवर्सिटी हर साल ये अवार्ड देती है pulitzer prize. ये अवार्ड्स इंटरनेशनली काफ़ी ज़्यादा रिकॉग्नाइज्ड हैं, इसलिए फ्रेंड्स इन अवार्ड्स पर हमने देखा है काफ़ी क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमने pulitzer prize को डिस्कस कर लिया है। आइए अब हम बात करते हैं लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स अवार्ड्स की। इन अवार्ड्स की संस्थापना 1999 में की गई थी और पहली बार ये अवार्ड्स सन 2000 में दिए गए थे। ये अवार्ड्स हर साल इंडिविजुअल्स को दिए जाते हैं और टीम्स को दिए जाते हैं जिन्होंने स्पोर्ट्स की दुनिया में कुछ ब्रेक थ्रू अचीवमेंट किया है। आइए देखते हैं एक एक करके ये awards. Sportsman of the year का अवार्ड मिला है लियोनेल मेस्सी को। मेस्सी को इस साल फीफा वर्ल्ड कप में जो कतर में हुआ था वहाँ पर गोल्डन बॉल अवार्ड भी मिला था और इस साल best FIFA men's player award भी मेस्सी को मिला है। इस बात को भी याद रखिएगा, यहाँ से जरूर आपको क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। फिर हम देखते हैं sports woman of the year का अवार्ड मिला है सैली एन फ्रेजर पीएस को। ये जमैका की ट्रैक एंड फील्ड स्प्रिंटर हैं जो 60 मीटर, 100 मीटर और 200 मीटर में भाग लेती हैं। फिर हम देखते हैं टीम ऑफ द ईयर, ये अवार्ड मिला है अर्जेंटीना नेशनल फुटबॉल टीम को जिसने 2022 का कतर फुटबॉल वर्ल्ड कप जीता है। कमबैक ऑफ द ईयर का अवार्ड मिला है क्रिश्चियन एरिक्सन को जो डेनमार्क के फुटबॉलर हैं। Break through of the year का अवार्ड मिला है स्पेनिश टेनिस खिलाड़ी कार्लोस अल्कारेज को। अगला अवार्ड है स्पोर्ट्समैन विथ डिसेबिलिटी, ये अवार्ड गया है फ्रेंड्स कैथरीन डेब्रूनर को। ये स्विस एथलीट हैं जिन्होंने 400 मीटर वुमेन्स कैटेगरी में समर पैरालंपिक्स में गोल्ड मेडल जीता था। फिर हम देखते हैं एक्शन स्पोर्ट्स पर्सन का अवार्ड मिला है इस साल इलियन गू को। ये चाइनीज अमेरिकन स्कीयर हैं। लास्ट कैटेगरी है स्पोर्ट्स फॉर गुड अवार्ड जो मिला है इस साल टीम अप को। टीम अप एक ग्लोबल प्रोग्राम है जो डेवलप किया गया है War Child, UNICEF, the Netherlands and the Save the Child द्वारा, जहां पर फिजिकल एक्टिविटी को प्रमोट किया जाता है, जिसके तहत चाइल्ड रिफ्यूजीज के स्ट्रेस लेवल को कम करने की कोशिश की जाती है। ये थे इस साल के लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स अवार्ड। आइए अब कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देख लेते हैं इस अवार्ड्स के बारे में, जहां से हमको क्वेश्चन देखने को पहले भी मिला है। फ्रेंड्स, रॉजर फेडरर को 5 बार sports man of the year का अवार्ड मिला है और एक बार कमबैक ऑफ द ईयर का अवार्ड मिला है, यानी कि टोटल 6 बार उन्होंने लॉरियंस वर्ल्ड स्पोर्ट अवार्ड को जीता है। इसके बाद हम देखते हैं सेरेना विलियम्स जो यूएसए की टेनिस खिलाड़ी हैं, उन्होंने भी record 4 times Laureus world sports women of the year award जीता है 2003 में, 10 में, 16 में और 18 में। इसी के साथ उन्होंने 2007 में Laureus comeback of the year prize भी जीता है।
फिर हम देखते हैं डैनियल डाइस, जिनको ये अवार्ड तीन बार मिला है स्पोर्ट्समैन विथ डिसेबिलिटी कैटेगरी में। इसके अलावा हम देखते हैं फ्रेंड्स, इंडिया से सचिन तेंदुलकर को में ये अवार्ड दिया गया था, जहां पर उन्होंने जो पिछले दो दशकों तक यानी कि 2000 से लेकर 2020 में अपना योगदान दिया है क्रिकेट की फील्ड में, इसलिए उनको लॉरेंस स्पोर्टिंग मूवमेंट्स अवार्ड से सम्मानित किया गया था। इंडिया से ये इकलौते खिलाड़ी हैं जिनको ये अवार्ड मिला है। उस समय सचिन तेंदुलकर ने कहा था कि ये अवार्ड्स हमको बताते हैं कि स्पोर्ट्स कितने पावरफुल हैं और इनके अंदर ये ताकत होती है कि ये लोगों के जीवन को बदल सकते हैं। यहाँ पर हमने सभी अवार्ड्स को और प्राइजेस को डिस्कस कर लिया है। आइए अब हम क्विज को सॉल्व कर लेते हैं ताकि हमको अंदाज़ा लग जाए कि किस तरह के क्वेश्चंस हमको एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं। पहला क्वेश्चन है, pulitzer prize का गोल्ड मेडल इस साल किसने जीता है? फ्रेंड्स, इस साल ये प्राइज़ एसोसिएटेड प्रेस ने पब्लिक सर्विस के क्षेत्र में जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेशनल रिपोर्टिंग कैटेगरी के अंतर्गत pulitzer prize इस साल किसने जीता है? फ्रेंड्स, ये अवार्ड इस साल staff of the New York Times ने जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्रिक्शन कैटेगरी के अंतर्गत कौन सी किताब ने pulitzer prize जीता है? फ्रेंड्स, इस साल दो किताबों ने फ्रिक्शन कैटेगरी के अंतर्गत pulitzer prize अपने नाम किया है। पहली है डिमॉन कॉपरहेड, जो लिखी गई है बारबरा किंग्सलोवर द्वारा। दूसरी किताब है ट्रस्ट, जो लिखी गई है हर्नान डियाज द्वारा। अगला क्वेश्चन है, इस साल लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स अवार्ड का sports man of the year award किसने जीता है? फ्रेंड्स, ये अवार्ड इस साल लियोनेल मेसी ने जीता है। अगला क्वेश्चन है, लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स अवार्ड के अंतर्गत किसको कमबैक ऑफ द ईयर का अवार्ड मिला है? तो फ्रेंड्स, ये अवार्ड क्रिश्चियन एरिक्सन को मिला है। क्रिश्चियन एरिक्सन डेनमार्क के फुटबॉल खिलाड़ी हैं। अगला क्वेश्चन है, Laureus world sports women award से सम्मानित शर्ली एंड फ्रेजर प्रिसी किस देश से आती हैं? तो फ्रेंड्स, इसका आंसर है जमैका। वो जमैका देश की स्प्रिंटर हैं। फ्रेंड्स, लास्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। यहाँ पर क्वेश्चन है, Laureus world team of the year का अवार्ड किस टीम को मिला है? फ्रेंड्स, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने कंप्लीट डिटेल डिस्कस करी है इन अवार्ड्स की, pulitzer prize की और लॉरियंस वर्ल्ड स्पोर्ट्स अवार्ड्स की। डेफिनेटली आने वाले एग्जाम्स में आपको यहाँ से क्वेश्चन देखने वाला है। फ्रेंड्स, इस वीडियो की पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। अगर आपने हमारा टेलीग्राम चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ से आप इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं और वहाँ पर आपको इस टॉपिक की पीडीएफ फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल रहेगी। आई होप आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। ऐसे और वीडियो देखने के लिए इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। जब तक के लिए friends, bye bye and take care.